हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो सभी लोग। आज हम इस वीडियो में हमारा मैथ्स का चैप्टर वन जिसका नाम है Geometrical construction, इसका PracticeSet1 करेंगे। PracticeSet1 स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे नए नए वीडियोस मिलते रहे। तो देखो क्वेश्चन वन क्या है, draw line segments of the length given below and draw their perpendicular bisector. क्या बोल रहे हैं, हमें एक लेंथ दी गई है, इसका हमें लाइन सेगमेंट बनाना है इस लेंथ का, ठीक है, और उसके बाद उस लाइन सेगमेंट का हमें परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करना है। एकदम सिंपल है, आप टेंशन मत लो, मैं आपको बताता हूँ कैसे करना है। आप पहले एक पेंसिल लो और स्केल लो और रेडी हो जाओ। चलो हम करते हैं। अभी हमें सबसे पहले क्या बोला गया है, क्वेश्चन वन क्या है, 5.3 सेंटीमीटर, इसका हमें लाइन सेगमेंट बनाना है, उसके बाद परपेंडिकुलर बाइसेक्टर उसका बनाना है। तो हम स्केल लेते हैं, यहां पर हम रखते हैं अपना स्केल। अभी हम 5.3 सेंटीमीटर के एक लाइन सेगमेंट बनाते हैं। तो देखो आपको कैसे करना है, 5.3 सेंटीमीटर कहां पर आएगा बताओ, 5.3 आएगा आपका यहां पर। तो हम लाइन ड्रॉ कर देते हैं एक लाइन सेगमेंट, यहां से स्टार्ट होगी लाइन सेगमेंट और ये आएगा 5.123, यहां पर आके एंड होगा। ओके, देखो हमने यहां पर लाइन सेगमेंट बना दिया है। आप इस तरीके से यहाँ पे सर्कल कर दो। अभी इस लाइन सेगमेंट को एक नाम भी देना है, तो हम नाम दे देते हैं इसे, हम क्या नाम देंगे, P, ये पॉइंट को, और ये पॉइंट को Q। ठीक है, हमने बना दिया लाइन सेगमेंट इस लेंथ का। ठीक है, आगे क्या हमें करना है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर इसका ड्रॉ करना है। तो इसके लिए आपको चाहिए राउंडर और आपका पेंसिल। तो देखो हम अभी राउंडर को डालते हैं, पेंसिल को डालते हैं अपने राउंडर में। देखो कभी भी आप जब राउंडर में पेंसिल को डालो ना, जो पेंसिल की पेंसिल की नोक रहती है ना, इसकी टिप से थोड़ा आगे रखना, ठीक है, तब ड्रॉ करने में आसानी होती है। अब इसको हम टाइट कर देते हैं। अभी देखो अब परपेंडिकुलर बाइसेक्टर आप इसका कैसे ड्रॉ करोगे, आपका जो ये टिप है राउंडर का, इसको रखो Q पे या तो P पे, जिस पे आप पहले रखना चाहो। उसके बाद आपको क्या करना है, ये जो डिस्टेंस है ये टिप का और ये पेंसिल के बीच का, इसको आप हाफ से ज्यादा लो, ठीक है, हाफ से ज्यादा। तो हम इसको हाफ से ज्यादा करते हैं इसके डिस्टेंस को, ये हो गया हमारा हाफ से ज्यादा, ठीक है। देखो मैंने हाफ से ज्यादा डिस्टेंस ले लिया ना, हाफ कुछ आएगा यहां तक, मैंने उससे ज्यादा ले लिया। अब क्या करना है आपको, ये डिस्टेंस जो आपने हाफ से ज्यादा लिया है, इससे ही आपको एक ऊपर आर्क बनानी है कुछ इस तरीके से, और नीचे एक आर्क बनानी है कुछ इस तरीके से, ठीक है। अब आपको ये उठाना है सेम, इसको चेंज मत करना, सेम यही डिस्टेंस से आपको यहां पे रखना है ये वाले पॉइंट पे, ओके।
ये वाले पॉइंट पे रखने के बाद आपको क्या करना है, वही वापस करना है आपको, ऊपर एक आर्क बनाना है कुछ इस तरीके से आपको आर्क बनाना है कि एक दूसरे को एक कट करे, फिर वही सेम नीचे आपको आर्क बनाना है कुछ इस तरीके से, ठीक है। देखो अब आपको क्या करना है, ये बन गया। अभी आपको लेना है स्केल और पेंसिल। ये दोनों, ये दोनों आर्क जो एक दूसरे को कट कर रहे हैं ना, इन दोनों को एक लाइन के थ्रू आपको ज्वाइन कर देना है। देखो कुछ इस तरीके से आपको स्केल रखना है, उसके बाद आपको ये दोनों को ज्वाइन कर देना है। ओके, देख सकते हो आप। इसको अपना यहाँ पे नाम दे देंगे हम इस लाइन को एम, इसको दे देंगे एन, ठीक है, जो कट कर रही है। और देखो, और यहाँ पे पॉइंट पे जो आके यहाँ पे मिल रही है इस लाइन को पी क्यू को, इस पॉइंट को हम नाम दे देते हैं आर, ठीक है। और ये क्या है, देखो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर मतलब क्या होता है कि वो लाइन इसको आके 90 डिग्री पे कट करेगी। तो अगर आपको चेक करना है आपने सही परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ किया या नहीं, तो आप क्या कर सकते हो, अपना प्रोटेक्टर लो, इसका जो बीच का ये वाला पॉइंट है इसको इसके बीच पे रखो, मिडल पे, इस तरीके से हम रखेंगे, फिर चेक करेंगे क्या ये 90 डिग्री पे कट हो रहा है। देखो हाँ, देखो लाइन 90 डिग्री पे एकदम स्ट्रेट आ रही है, तो मतलब कि हमने सही ड्रॉ किया है, ठीक है। उसके बाद क्योंकि ये लाइन आके 90 डिग्री पे इसको कट कर रही है, तो हम यहाँ पे 90 डिग्री का साइन डाल देंगे। ये होता है 90 डिग्री का साइन, ठीक है, 90 डिग्री एंगल का साइन। अब देखो ये दोनों साइड इक्वल है, तो आप चाहो तो ऐसे इक्वल का साइन दे दो, यहाँ पे, यहाँ पे एक साइन दे दे, कॉमन साइन। देखो यहाँ भी मैंने वही बनाया, यहाँ भी, मतलब कि ये जो इस लाइन के ये साइड है और जो इस लाइन की ये साइड है दोनों इक्वल है, ठीक है। समझ गए आप। इस तरीके से आपको ये ड्रॉ करना था, एकदम सिंपल था ना। इसी तरीके से आपको आगे के भी ड्रॉ करने हैं। तो चलो अभी हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू पर। तो यहां पर हम करेंगे हमारा क्वेश्चन नंबर टू। तो क्वेश्चन नंबर टू में क्या है, हम यहाँ पे लिख लेते हैं हमारा सेकंड। सेकंड में हमें दिया गया है six point seven centimetre, okay. तो अभी हमें क्या करना है, पहले 6.7 सेंटीमीटर का एक लाइन सेगमेंट बनाना है, उसके बाद उसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाना है। एकदम इजी है, आप पहले स्केल और पेंसिल ले लो, उसके बाद हम बनाते हैं यहाँ पर अपना लाइन सेगमेंट। तो यहाँ पे हम रखेंगे हमारा स्केल 6.7 सेंटीमीटर आपका कहाँ तक आएगा, देखो यहाँ पे 6 सेंटीमीटर है, यहाँ पे देखो one two three four five six, तो 6.7 आएगा यहाँ पर। तो हम जीरो से स्टार्ट करते हैं, जीरो से हम लेके जाएंगे सेवन सेंटीमीटर तक। ओके, ये हमने बना दिया 6.7 सेंटीमीटर का एक लाइन सेगमेंट कर दिया। अब हमें क्या करना है, इसको नाम दे देना है। नेमिंग जरूरी रहता है। इस लाइन सेगमेंट को हम नाम देंगे, नाम देंगे, ये वाले पॉइंट को दे देंगे ए, ये वाले पॉइंट को नाम दे देंगे बी। अभी आपको क्या करना है, सेम तरीके से आपको अपना क्या राउंडर लेना है। ये पॉइंट पे रखो पहले या ये पॉइंट पे, जिस पे आपको मन करे रख के आप क्या करना, हाफ से ज़्यादा डिस्टेंस लो। देखो अभी देखो मुझे लग रहा है हाफ पे ही है, तो हम थोड़ा और इसको ज़्यादा कर देते हैं। इस पॉइंट पे रखना है, हाँ, तो हम इसको हाफ से ज़्यादा कर देते हैं कुछ इस तरीके से। हाफ से ज़्यादा हुआ। अब हम क्या करेंगे, ऊपर एक आर्क कट करेंगे कुछ इस तरीके से, और नीचे एक आर्क बना देंगे हम कुछ इस तरीके से। अभी सेम डिस्टेंस हमको लेके जाना है ये साइड, ये पॉइंट पे रखना है। उसके बाद हमें एक इधर आर्क बनाना है और एक इधर आर्क बनाना है नीचे, ठीक है। ये वाली आर्क को हम थोड़ा बड़ा कर देते हैं, छोटी हो गई है तो हम इसको थोड़ा सा बड़ा कर दिए। ओके, अब हम क्या करेंगे, हम अपना स्केल और पेंसिल लेंगे, ये दोनों आर्क जहां पे कट हो रही है इनको ज्वाइन कर देंगे। देखो कुछ इस तरीके से। ये लाइन के थ्रू हमने ज्वाइन कर दिया। तो अभी हम इसको नाम दे देते हैं, ये वाले पॉइंट को P और ये वाले पॉइंट को Q। Okay, और ये पॉइंट जहां पे आके ये लाइन सेगमेंट और लाइन जहां पे आके मिल रही है, एक दूसरे को कट कर रही है, उसको नाम हम दे देते हैं M। Okay, अब देखो क्योंकि ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है तो मतलब कि 90 डिग्री पे कट हुआ है, तो हम यहाँ पे 90 डिग्री का साइन दे देते हैं, ठीक है, जरूरी है, आपको मार्क्स ज्यादा मिलेंगे ये सब करोगे। अगर आपको ये भी दिखाना है कि ये साइड और ये साइड इक्वल है तो एक साइन डाल दो ऐसे और ऐसे, मतलब एक कॉमन साइन रहता है, मतलब कि मैंने यहाँ पे एक सिंबल बनाया, यहाँ पे एक सिंबल बनाया, मतलब ये दोनों साइड इक्वल है। बस इतना ही आपको करना है, एकदम सिंपल है। और देखो आप ये ड्रॉ करने के बाद ये इन्फॉर्मेशन लिख दोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। क्या है देखो कि लाइन पी क्यू, जो हमारी ये लाइन पी क्यू है, ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है सेगमेंट ए बी की। Line P Q is the perpendicular bisector of segment A B, ऐसा आप लिख दो, ठीक है। एंड में सिर्फ आपको क्या लिखना है कि line P Q is the perpendicular bisector of segment A B, इतना आपको लिखना है, ठीक है। चलते हैं अभी थर्ड पे। अब देखो थर्ड में आपको क्या दिए गए, थर्ड में आपको है 3.8 सेंटीमीटर, तो हम यहाँ पे थर्ड अपना लिखते हैं थर्ड क्वेश्चन हमारा है 3.8 सेंटीमीटर। तो हमें इसका क्या करना है, लाइन सेगमेंट पहले ड्रॉ करना है, उसके बाद उसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। एकदम इजी है, देखते हैं। तो हम अभी स्केल और पेंसिल से बनाते हैं 3.8 सेंटीमीटर का एक लाइन सेगमेंट। तो यहाँ से हमारा स्टार्ट होगा ज़ीरो से और ये जाएगा यहाँ तक। ओके, तो ये हमने 3.8 सेंटीमीटर का एक लाइन सेगमेंट बनाया। अब हम लेते हैं अपना राउंडर। इससे आपको क्या करना है, सेम तरीके से करना है। आप इसका जो टिप है आपके राउंडर का यहाँ पर रखो और यहाँ से हाफ से ज़्यादा डिस्टेंस लो। हाफ से ज़्यादा मतलब आप लाइन से बाहर ही मत ले लेना, आप ट्राई करो लाइन पे ही आप लो। ये हाफ से ज़्यादा हम यहाँ तक ले लेते हैं, ठीक है। तो उसके बाद हम एक ऊपर आर्क बनाते हैं छोटी सी और एक नीचे आर्क बनाते हैं छोटी सी। अब सेम डिस्टेंस लेके हम ये साइड रखते हैं। ये साइड रखने के बाद ऊपर हम आर्क बनाएंगे कि एक दूसरे को कट करें, और नीचे भी हम एक आर्क बनाएंगे, नीचे हम आर्क यहाँ पर बना देंगे। ओके, कुछ इस तरीके से। अब हमें क्या करना है, ये दोनों को ज्वाइन कर देना है स्केल की मदद से। तो हम यहाँ पर रखेंगे अपना स्केल, हम इस तरीके से ये दोनों को क्या करेंगे, ज्वाइन कर देंगे। ओके, तो एक लाइन के थ्रू हमने इस लाइन सेगमेंट का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाया है, क्योंकि देखो ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, मतलब कि ये लाइन इस लाइन सेगमेंट को 90 डिग्री पे कट करेगी, 90 डिग्री एंगल पे। तो इसके लिए हमें यहाँ पर 90 डिग्री का साइन दे देना है, ठीक है। इस लाइन सेगमेंट को हमको नाम देना है, हम नाम देना भूल गए थे तो नाम दे देते हैं। ये रहेगा आर, ये रहेगा एस, और ये जो लाइन जो है जिसने इसको कट किया है उसको हम नाम दे देते हैं ए बी। नाम देखो आपके ऊपर है, आप जैसा नाम देना चाहो दे सकते हो, ठीक है। जरूरी नहीं है मैंने ए बी लिखा आप भी ए बी लिखो, आप चाहो तो पी क्यू यहाँ पे लिख दो, मैंने आर एस लिखा आप भी आर एस लिखो, जरूरी नहीं है। आप यहाँ पे चाहिए तो सी डी लिख दो, एम एन लिख दो, जैसा आपको सही लगे, ठीक है। अब ये जो पॉइंट है जहां पे ये लाइन और ये सेगमेंट आके मिल रहे हैं उसको हम नाम दे देते हैं टी, ठीक है। अब आप चाहिए तो यहाँ पे साइन बना दो कि ये दोनों साइड इक्वल है। तो देखो हमने दो साइन ऑलरेडी यूज कर चुके हैं, तो यहाँ पे हम तीन लाइन बना देते हैं कि ये और यहाँ पे तीन लाइन कि ये, ये दोनों इक्वल है। इसका मतलब होता है ना कि ये साइड और ये साइड इक्वल है, जो लाइन के लेफ्ट में है और राइट में है, ठीक है। जरूरी नहीं है, आप दे दो तो ज़्यादा बेटर रहेगा, आपकी टीचर ज़्यादा मार्क्स आपको देगी। ओके, तो अब देखो हमने ये ड्रॉ कर दिया है 3.8 सेंटीमीटर का लाइन सेगमेंट, उसका परपेंडिकुलर। हम एक ये इंफॉर्मेशन जो है वो भी नीचे लिख देते हैं।
तो देखो यहाँ पे हमने लिख दिया है, क्या लिखा है हमने कि लाइन ए बी, जो लाइन ए बी है is the perpendicular bisector, is the perpendicular bisector of segment R S. ठीक है, समझ के आप लिखना, तो आपको रट्टा मारने की जरूरत नहीं है। क्या लिखना है आपको, line A B is the perpendicular bisector of segment R S. Clear? चलो अभी हमारा क्वेश्चन नंबर वन हो गया, अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे। अभी देखो आपको क्वेश्चन नंबर टू में क्या दिया गया है, draw the angles of the measures given below and draw their bisectors. क्या बोल रहे हैं कि जो हमें मेजरमेंट दिया गया एंगल का, इस मेजरमेंट का हमें एक एंगल बनाना है, उसके बाद उसका बाइसेक्टर बनाना है। तो देखो बाइसेक्टर, एक एंगल का बाइसेक्टर क्या होता है, मतलब कि एक ऐसी लाइन जो एंगल को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करती है। ठीक है, जैसे कि आपने यहां पर बनाया था परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, तो देखो ये जो लाइन है इसको ये दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर देती है। देखो हाफ ये साइड, हाफ ये साइड। तो वैसे ही जब हम एक एंगल का बाइसेक्टर बनाएंगे तो वो भी उसको हाफ, दो हाफ पार्ट में डिवाइड कर देगा। फॉर एग्जाम्पल अगर आपका एंगल है हंड्रेड डिग्री का, ठीक है, तो हंड्रेड डिग्री, डिग्री को वो हाफ में डिवाइड कर देगा, फिफ्टी ये तरफ और फिफ्टी ये तरफ हो जाएगा। तो उसी तरीके से हमें यहाँ पे करना है। देखो मैं यहाँ पे आप, आपको रफली बताता हूँ, समझ लो हमारा ये एंगल है, ठीक है, ये हमारा एंगल है हंड्रेड, हंड्रेड एंड सिक्सटी डिग्री का, ठीक है। तो जब बाइसेक्टर हम बनाएंगे तो देखो यहां से ऐसे बाइसेक्टर एक बनता है, यहां से एक रे जाती है, तो ये एंगल को वो टू इक्वल पार्ट में डिवाइड कर देगी, ये, ये साइड 80 डिग्री, ये साइड 80 डिग्री, ठीक है। तो ये कैसे होता है, हाफ, दो हाफ इक्वल पार्ट में डिवाइड कर देगा ये हमारा बाइसेक्टर, जो एंगल बाइसेक्टर होता है। आप टेंशन मत लो, आप ये मेरे साथ करो सॉल्व, आपको अच्छे से समझेगा। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, फर्स्ट क्वेश्चन में 105 डिग्री का हमें एंगल बनाना है। तो सबसे पहले हम एक रे बना लेते हैं एक मेजरमेंट का। चलो हम पाँच सेंटीमीटर छः सेंटीमीटर का बना लेते हैं रे। तो हम यहाँ पे बनाएंगे, आपको अच्छे से दिख रहा है ना, यहाँ पे हम बना लेते हैं सिक्स सेंटीमीटर का एक रे। ओके, अभी हमें क्या करना है, 105 डिग्री का एंगल बनाना है। तो देखो ये जो यहाँ पे एंड हो रहा है ना हमारा रे, इसको इसके मिड पॉइंट पे रखना है, ठीक है। देखो ये जो बीच वाला पॉइंट है ना, इसको रखना है। तो हम इसको रखते हैं, कहाँ पे एंड हो रहा है हमारा पॉइंट, यहाँ पे, तो इसको हमने रख दिया। अभी आपको क्या करना है, आपको देखना है 105 डिग्री इसमें कहाँ पर है। तो हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे, 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100। उसके बाद 110 आ जाता है, ठीक है। हमें क्या चाहिए, 105 चाहिए। तो हम क्या करेंगे, 100 के आगे देखो ये है ना, इसके आगे काउंट करेंगे। ये क्या है, 101 है, फिर ये 102 है, यहाँ पे 3 है, ये 4 है, ये 5 है। देखो जो बीच में लाइन आ रही है ना, 100 के बाद देखो हमने यहाँ पे काउंटिंग शुरू किया है, जो लाइन है ये 105 डिग्री की है, ठीक है। तो हम यहाँ पे एक पॉइंट बना देते हैं 105 डिग्री पे। उसके बाद हम क्या करेंगे, हमारे स्केल की मदद से हम इसको, ये जो रे का एंड है इससे हम ज्वाइन कर देंगे। चलो ज्वाइन करते हैं।
कुछ इस तरीके से। ओके, ये हमने बना दिया हमारा एंगल 105 डिग्री का। तो हम अब इसको नेमिंग भी कर देते हैं, नाम दे देते हैं। तो चलो हम इस हमारे एंगल का नाम देते हैं एल, इसको एम और इसको यहाँ पे एक पॉइंट बना देते हैं एन। ठीक है, ये हमारा है एल एम एन। अभी हमें क्या करना है, इसका बाइसेक्टर बनाना है। आपको राउंडर लेना है और देखो आपका जो राउंडर का टिप है आपको यहाँ पे रखना है। ओके, ये जो दोनों लाइन आके जहाँ पे मिल रही है एक दूसरे से, वहां पे रखना है आपको। यहाँ पे, यहाँ पे आप रखने के बाद आप यहाँ पे एक आर्क बना दो दोनों साइड, एक आर्क ये साइड और एक आर्क ये साइड, इस तरीके से। ठीक है, अभी आप अपना राउंडर उठाओ। अब जहां पे आप पहले रखना चाहो, यहाँ ये यहाँ आप रख लो। पॉइंट रखने के बाद अब देखो आप अपना डिस्टेंस आप चेंज कर सकते हो, आप इसको ज़्यादा कम आप करना चाहो तो कर सकते हो। ठीक है, यहाँ पे रखो। अब जो डिस्टेंस आपने लिया लेने के बाद और आर्क बनाते हैं ये साइड। ओके, यहाँ पे आर्क बनाने के बाद अब हम सेम डिस्टेंस, अभी आपको चेंज नहीं करना है, ये वाले पॉइंट पे रखो। ये जो हमारी ये, ये वाली आर्क है यहां पर रखो। यहां पर रखने के बाद आपको वापस आर्क बना देना है। आर्क आप कैसे बनाओगे, ये आर्क एक दूसरे को कट करे, इस तरीके से बना देना है। ठीक है, बना दिया आप। अभी आपको स्केल और पेंसिल की मदद से ये आर्क जहां पे एक दूसरे को कट कर रही है इस पॉइंट को और ये एम जो है इस पॉइंट को ज्वाइन कर देना है। ठीक है, कुछ इस तरीके से। ठीक है, इसको हमने ज्वाइन कर दिया। अभी हम इस रे को नाम दे देते हैं एम, इसको हम नाम दे देते हैं पी नाम देते हैं। चलो जो आपका मन करे आप नाम दे सकते हो। इसको हमने पी नाम दे दिया। ये हमारा एंगल है एल एम एन। तो देखो ये जो हमारा एंगल है ये कितने डिग्री का है, ये है हमारा 105 डिग्री का। तो आप लास्ट में क्या करना, आप बता दो यह हमारा एंगल, ये एंगल का साइन होता है, तो ये हमारा 105 डिग्री का, आप इस तरीके से लिख दो। ठीक है, और अगर आपको दिखाना है कि हमारा ये एंगल और ये एंगल दोनों सेम है, देखो ये जो रे के राइट साइड वाला है और लेफ्ट साइड वाला, हमने बाइसेक्टर बना के दोनों को हाफ में डिवाइड कर दिया, तो आप साइन बना दो। यहाँ पे छोटा सा सर्कल, यहाँ पे छोटा सा सर्कल, मतलब कि दोनों सेम है, ये साइन होता है। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा फर्स्ट क्वेश्चन हो गया है। अभी देखो आपको जैसे हमने सब में इंफॉर्मेशन ये दिया है ना, ये नीचे लिखते हैं हमारा कंप्लीट होने के बाद, ये भी आप लिखना, इस पे भी आपका हाफ या तो एक मार्क्स रहता है, ये लिखना मत भूलना। ओके, तो हम लिख देते हैं यहाँ पर भी। तो इस तरीके से अपना फाइनल स्टेटमेंट लिख दोगे, क्या रहेगा, रे एम पी, जो हमारी ये रे है M P is the bisector of angle L M N, मतलब कि रे एम पी जो है ये हमारे एंगल एल एम एन को बाइसेक्ट कर रही है, इसकी बाइसेक्टर है। देखो अब आप सोचोगे रे क्या होता है, आपने पढ़ा है पहले, कंफ्यूजन, कंफ्यूजन अगर आपको हो रहा है मैं बताता हूँ। देखो ये जो हमारा है ये हम ड्रॉ करते हैं इस तरीके से, ए बी, इसको हम क्या बोलते हैं, ये होता है हमारा सेगमेंट, इसे हम सेगमेंट बोलते हैं, ठीक है। और ये जो हमारा होता है इस तरीके से जो हम ड्रॉ करते हैं, अब समझ लो पी क्यू, ओके, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं लाइन, ओके। उसके बाद जो हमने अभी यहाँ पे रे जो लिखा है, तो अगर देखो एक साइड इस तरीके और एक साइड हमारा ये एरो रहे ऐसे, तो इसको हम बोलते हैं रे, ठीक है। तो हमने इसको रे क्यों बोला, आप समझ गए कि ray M P is the bisector of angle L M N, इसको हम रे क्यों बोले, समझ गए आप। इस तरीके का सिंबल जो रहता है, इस तरीके की लाइन, इसको हम रे बोलते हैं। क्लियर। चलो अभी आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू पर। अभी देखो क्वेश्चन नंबर टू में आपको क्या बोल रहे हैं, 55 डिग्री, मतलब कि हमें 55 डिग्री का एंगल बनाना है, उसके बाद उसको बाइसेक्ट करना है। एकदम सिंपल है, चलो हम करते हैं। सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें एक रे बना लेनी है, ठीक है। तो हम चलो बनाते हैं। मेजरमेंट आपके ऊपर है, कितना भी आप लोग पाँच सेंटीमीटर छः सेंटीमीटर, बहुत ज़्यादा बड़ा मत लेना और बहुत ज़्यादा छोटा मत लेना। तो हम चलो यहाँ पर ले लेते हैं पाँच सेंटीमीटर, ओके, ठीक रहेगा पाँच सेंटीमीटर। तो हम यहाँ पे इसका ले लेते हैं पाँच सेंटीमीटर, ले लिया हमने। अभी हमें क्या करना है, इसको 55 डिग्री का हमें एंगल बनाना है। तो हम क्या करेंगे, अपना प्रोटेक्टर लेंगे, इसको कहाँ पर रखेंगे, ये जो पॉइंट जहाँ पे एंड हो रहा है रे का, उसको इसके मिड पॉइंट पे रखेंगे। तो चलो रखते हैं कुछ इस तरीके से। रखने के बाद आपको क्या करना है, अभी आपको 55 डिग्री देखना है यहाँ पे कहाँ पे आएगा, ओके। तो जीरो से स्टार्ट करते हैं, zero, ten, twenty, thirty, forty, fifty. Fifty आ रहा है, फिफ्टी के बाद क्या आ रहा है, सिक्सटी। कभी भी देखो ये जीरो से स्टार्ट करना, वन एटी से मत स्टार्ट करना, वन एटी, वन सेवेंटी ऐसे काउंट करना मत स्टार्ट करना, जीरो से। तो zero, ten, twenty, thirty, forty, fifty, उसके बाद सिक्सटी आ रहा है। हमें क्या चाहिए, फिफ्टी फाइव डिग्री। तो देखो फिफ्टी के आगे, देखो ये दिख रहा है, ये फिफ्टी वाली लाइन है, फिफ्टी के आगे काउंटिंग करो, fifty one, fifty two, fifty three, fifty four, एक एक लाइन है ना, फिफ्टी फाइव, जो बड़ी वाली लाइन आती है ना यहाँ पे फिफ्टी फाइव आएगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक पॉइंट बना देते हैं कि हमारा ये 55 डिग्री का एंगल यहाँ पे आ रहा है। अभी हम स्केल की मदद से इस पॉइंट को ये रे के एंड से ज्वाइन कर देंगे। तो कुछ मैं आपको बताता हूँ, दो सेकंड आप रुको, देखो मैं ज्वाइन कर रहा हूँ कुछ इस तरीके से, ठीक है, परफेक्टली एकदम ज्वाइन हो गया। अब इसको हम नाम दे देंगे, इस एंगल को हम नाम दे देते हैं इसको डी ई एफ, ठीक है। हमने अपने इस एंगल को नाम दे दिया डी ई एफ। अभी हमें क्या करना है, अब हमें इसका बाइसेक्टर बनाना है। सिंपल, जैसे हमने ऊपर किया था वैसे ही यहां पर करना है। आप अपना राउंडर लो, इसको ये पॉइंट पे रखो जहां पे ये एंगल का जो मिड पॉइंट, जो दोनों रे जहां पे आके मिल रही है वहां पे रखो। रखने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आर्क बना दो, यहाँ पे एक आर्क कट करो और यहाँ पे एक आर्क बनाओ नीचे, सेम डिस्टेंस से, ठीक है। उसके बाद आप अभी चाहो तो डिस्टेंस अपना ये कम ज़्यादा कर सकते हो, तो चलो हम थोड़ा सा ज़्यादा कर देते हैं। अब हम इस पॉइंट पे रखेंगे, ये पॉइंट पे रखने के बाद हम यहाँ पे एक आर्क बनाएंगे कुछ इस तरीके से, ओके। यहाँ पे आर्क बनाने के बाद सेम डिस्टेंस आपको उठाना है, यहाँ पे रखना है ये वाले पॉइंट पे। उसके बाद आपको क्या करना है, ये आर्क से आपको एक ऐसे यहाँ पे एक और आर्क बनाना है कि एक दूसरे को कट करे कुछ इस तरीके से। ये वाले को हम थोड़ा और बड़ा कर देते हैं ताकि अच्छे से हमें दिखे कहाँ पे एक दूसरे को ये कट कर रहे हैं, ओके, क्लियर। अभी आपको क्या करना है, स्केल और पेंसिल की मदद से ये जो दोनों आर्क जहां से कट हो रही है इसको, ये जो पॉइंट ई है इससे ज्वाइन कर देना है, ठीक है, एक रे बनाकर। तो चलो करते हैं हम। तो हम देखो किस तरीके से ज्वाइन करेंगे, कुछ इस तरीके से देखो हम इनको ज्वाइन कर देंगे। देख रहे हैं एकदम परफेक्टली हो गया। यहाँ पे अभी हम क्या करेंगे, इस रे को नाम दे देंगे, जो पॉइंट जहां पे आके एक दूसरे को ये जो आर्क कट कर रहे हैं इस पॉइंट को क्या नाम दे देते हैं, जी, ठीक है, इसको हम नाम दे देते हैं जी। तो देखो हमने एंगल बाइसेक्टर बना दिया एंगल डी ई एफ का। अब हम क्या करेंगे, लास्ट में बता देंगे जो हमारा एंगल है ये कितने डिग्री का है। ये एंगल हमारा है 55 डिग्री का। यहाँ पे लिख देते हैं हमारा एंगल 55 डिग्री का है। ये एंगल का साइन होता है, ठीक है। अब देखो, अब ये वाला साइड जो है और ये वाला जो साइड है इक्वल है, तो इसके लिए छोटी सी साइन हम कोई भी यहाँ पे बना देते हैं। चलो यहाँ पे एक्स दे देते हैं, यहाँ पे एक्स दे देते हैं, मतलब कि ये दोनों साइड इक्वल है, ठीक है। इसका मतलब यही होता है, अगर आप दो एकदम सेम दिखने वाले सिंबल दो साइड बनाओगे ना तो ये मतलब होता है दोनों सेम मेजरमेंट के हैं। क्लियर। यहाँ पे हमारा जो कंस्ट्रक्शन का काम था हमने पूरा कर दिया। अभी हमें क्या करना है, यहाँ पे नीचे जो इंफॉर्मेशन हम लिखते हैं वो लिखना है, उसके बाद हमारा ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो चलो लिखते हैं, क्या हम लिखेंगे। देखो ये इसको क्या हम बोलते हैं, रे। तो रे आप क्या लिखोगे, ई जी, तो आप यहां पर लिखो ray E G is the bisector of angle D E F, D E F, मतलब कि जो हमारी रे ई जी है ये बाइसेक्ट कर रही है एंगल डी ई एफ को। क्लियर हो गया, समझ गए आप? चलो भी वेरी गुड। अब हम चलते हैं हमारे थर्ड क्वेश्चन पे। थर्ड वाला क्या दिया गया, कितना है हमें दिया गया मेजरमेंट थर्ड वाले एंगल का, देखते हैं।
देखो थर्ड में हमें दिए गया है 90 डिग्री। अब हमें क्या करना है, 90 डिग्री का एंगल बनाना है, उसको हमें बाइसेक्ट करना है। एकदम सिंपल है, जैसे हम करते हैं वैसे ही करना है। तो आप, आप क्या करो, पहले अपना स्केल लो, एक लाइन बना दो कोई भी मेजरमेंट की, ना ना ज़्यादा बड़ी ना ज़्यादा छोटी, ताकि आप अच्छे से उसका बाइसेक्टर बना पाओ। तो हम चलो इस बार ले लेते हैं छः सेंटीमीटर की लाइन। तो हम कुछ इस तरीके से बनाएंगे, छः सेंटीमीटर की एक लाइन। ओके, बना दिया हमने। अभी हम क्या करेंगे, ये रे है, सॉरी लाइन मैंने गलती से बोल दिया। अब हमें इसका एंगल बनाना है 90 डिग्री का। तो हम क्या करेंगे, अपना प्रोटेक्टर लेंगे, इसका मिड पॉइंट रखेंगे यहाँ पे जो एंड हो रहा है इस पर, इस पर रखने के बाद हम क्या करेंगे, 90 डिग्री यहाँ पर है, देखो बीच में दिख रहा है आपको, ये 90 डिग्री है। तो देखो ये बीच वाला एकदम 90 डिग्री है ना, तो यहाँ पे हम एक पॉइंट बना देंगे ऊपर। ओके, एक पॉइंट बना देंगे हम यहाँ पर कुछ इस तरीके से। पॉइंट बनाने के बाद पॉइंट दिख रहा है आपको, ये दिख रहा है ना पॉइंट। तो इसको हम स्केल की मदद से ये लाइन, ये जो रे है इसके एंड से ज्वाइन कर देंगे। तो हम कैसे ज्वाइन करेंगे, कुछ इस तरीके से। ओके, अब इस एंगल को हम नाम दे देते हैं, चलो हम नाम दे देते हैं ए बी सी। हमने बना दिया 90 डिग्री एंगल हमारा। अभी हमें क्या करना है, इसका हमें बाइसेक्टर बनाना है। सेम तरीका जैसे आप करते आए हो, अपना आप राउंडर लो, इसको यहाँ पे जो पॉइंट है बीच वाला इस पे रखो। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक आर्क बनाएंगे। ओके, और नीचे ये वाले साइड सेम डिस्टेंस से ये वाले साइड हम एक आर्क बना देंगे कुछ इस तरीके से। ठीक है, दोनों दोनों साइड हमने आर्क बना दिया। अब चाहो तो आप अपना डिस्टेंस कम ज़्यादा कर सकते हो। तो हम क्या करते हैं, थोड़ा सा ज़्यादा कर लेते हैं या कम कर लो, जैसी आपकी मर्जी, लेकिन ध्यान रहे अच्छे से आप करना, ना ज़्यादा कम हो ना बहुत ज़्यादा कर देना। अब हम इस जो रे यहाँ पे जो आर्क कट हो रही है इस पॉइंट पे रख के हम यहाँ पे एक आर्क बनाएंगे कुछ इस तरीके से। ओके, अब सेम डिस्टेंस लेके हम जाएंगे ये वाले आर्क के पास, इस पे रख के हम वापस यहाँ पे आर्क बनाएंगे एक, जो एक दूसरे को कट कर दे ऐसा बनाएंगे। ठीक है, दिख रहा है आपको, हमने यहाँ पे दोनों पॉइंट से रख के एक एक आर्क बनाया है, ये एक दूसरे को कट कर रही है। अब हमें क्या करना है, स्केल और पेंसिल की मदद से ये जो दोनों आर्क जिस पॉइंट पे कट हो रही है इसको हमें पॉइंट बी से ज्वाइन कर देना है एक रे बनाकर। तो चलो करते हैं।
एकदम परफेक्टली करना आप अच्छे से, ताकि आपको जो एग्जामिनर रहे आपको देख के फुल मार्क्स दे दे, इतने अच्छे से करो। ओके, तो हमने यहाँ पर हमारी रे बना के इस एंगल का बाइसेक्टर बना दिया है। तो हम रे को नाम दे देते हैं एम। ठीक है, अब देखो यहाँ पे एंगल भी हमें लिखना है ना, लेकिन ये क्या 90 डिग्री एंगल है, तो 90 डिग्री एंगल की साइन कैसी होती है, देखो ऐसी होती है, ध्यान से देखना, ऐसी। ठीक है, बाकी एंगल में तो हमने कैसे बनाया, देखो ऐसे राउंड, ऐसे राउंड बना के हमने एंगल का मेजरमेंट लिखा, लेकिन जब 90 डिग्री एंगल की आप साइन बनाओगे तो वो ऐसे आएगी। ठीक है, इसको हम दे देते हैं 90 डिग्री एंगल हमारा है। ठीक है, अब देखो अगर आपको बताना है ये साइड का और ये साइड का एंगल इक्वल है, मतलब दो इक्वल पार्ट में डिवाइड हो रहे हैं, तो यहाँ पे साइन बनानी पड़ेगी। तो आप कोई भी साइन बना दो, चलो हम यहाँ पे दो लाइन ऐसे बना के साइन देते हैं कि दोनों साइड का इक्वल है। ठीक है, क्लियर। तो यहाँ पे हमने क्या किया, अपने 90 डिग्री एंगल का भी बाइसेक्टर बना दिया है। अब जो छोटी सी इंफॉर्मेशन हम लिखते हैं वो लिख देते हैं नीचे। क्या आप लिखते हो कि ray B M is the bisector of angle A B C, मतलब ray B M angle A B C को बाइसेक्ट कर रही है। तो हम लिख देते हैं यहां पर ray B M is the bisector of angle A B C. इस तरीके से आपको करना था। क्लियर हो गया, समझ गए आप? अभी हमें क्या करना है, अभी हमें चलना है क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में हमें क्या दिया गया है। देखो यहां पर है आपका क्वेश्चन नंबर थ्री, क्या बोल रहे हैं, draw an obtuse angle triangle and a right angle triangle. क्या बोल रहे हैं, एक आपको ऑब्ट्यूज एंगल ट्राइंगल बनाना है और एक राइट एंगल ट्राइंगल बनाना है। उसके बाद find the points of concurrence of the angle bisector of each triangle, where do the points of concurrence lie. क्या बोल रहे हैं आपको, उसके बाद जो हम हमारा जो ट्राइंगल बनाएंगे उस, उस ट्राइंगल को बनाने के बाद हर एक एंगल का आपको एंगल बाइसेक्टर बनाना है। और जब हर एक एंगल का आप एंगल बाइसेक्टर बना लोगे तो उनका जो पॉइंट ऑफ कॉन्क्रुएंस है वो कहां पर जाकर मीट हो रहा है, कहां पर जाकर सारे पॉइंट मिल रहे हैं, वो आपको बताना है, ट्राइंगल के अंदर या ट्राइंगल के बाहर। आप कंफ्यूज मत हो, मैं जब आपको सॉल्व करवाऊंगा ना आपको समझेगा क्या इसमें बोला जा रहा है कि पॉइंट ऑफ कॉन्क्रुएंस क्या है और वो कहाँ पर जाकर कॉन्क्रुएंस, पॉइंट ऑफ कॉन्क्रुएंस कहाँ पर लाई हो रहा है, ये दोनों चीज़ें आपको समझेंगी। ठीक है, सबसे पहले हमें क्या करना है, पहले ऑब्ट्यूज एंगल ट्राइंगल बनाना है। तो आपको मालूम है ऑब्ट्यूज एंगल क्या होता है। ऑब्ट्यूज एंगल मतलब कि ऐसा एंगल जो 90 डिग्री से बड़ा हो। तो चलो हम ब-, बनाते हैं सबसे पहले हमारा ऑब्ट्यूज एंगल। तो जो ऑब्ट्यूज एंगल है उसका मेजरमेंट तो हमें नहीं बताया, बताया गया है, तो मेजरमेंट हम अपने हिसाब से ले सकते हैं, बस 90 डिग्री से वो बड़ा हो। ठीक है, तो हम यहाँ पर डालते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री। तो ये है हमारा क्वेश्चन थ्री। इसमें पहले हम बनाएंगे हमारा ऑब्ट्यूज एंगल ट्राइंगल। तो आप क्या करोगे, आप अपना स्केल लो और पेंसिल लो। देखो, अगर आपके दिमाग में आ रहा होगा कि हमें प्रोटेक्टर की जरूरत पड़ेगी ऑब्ट्यूज एंगल ट्राइंगल बनाने के लिए, नहीं, यहाँ पे हमें जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि हमें मेजरमेंट बो-, मेजरमेंट बोला नहीं गया है, हमें बोल रहे हैं बस ऑब्ट्यूज एंगल ट्राइंगल बनाओ। तो देखो, ऑब्ट्यूज एंगल ट्राइंगल बिना आप प्रोटेक्टर के कैसे बनाओगे? हमें पता है कि जो हम ऐसे ट्राइंगल बनाते हैं स्ट्रेट लाइन, इसको देखो एक एंगल इसमें क्या है, स्ट्रेट है, 90 डिग्री है, ये 90 डिग्री एंगल होता है। तो मतलब ये क्या हो गया हमारा, ये 90 डिग्री एंगल है। अब इससे अगर छोटा राइट साइड अगर इससे अगर छोटा होगा तो होगा एक्यूट एंगल, इससे बड़ा हो गया ऑब्ट्यूज एंगल। देखो यहाँ पे अभी समझ लो मैंने ये बना दिया, ठीक है, ये क्या हो गया, एक्यूट एंगल ट्राइंगल हो गया। और अगर वही मैंने ये बना दिया, देखो ये मैंने बना दिया, ये क्या हो गया हमारा ऑब्ट्यूज एंगल ट्राइंगल हो गया। तो आपको इस तरीके से ट्राइंगल बनाना है, बिना प्रोटेक्टर की मदद से आप बना सकते हो ऑब्ट्यूज एंगल ट्राइंगल, क्योंकि हमें मेजरमेंट नहीं बोला गया है। तो चलो हम बनाते हैं हमारा ऑब्ट्यूज एंगल ट्राइंगल। तो हम यहाँ पे बनाएंगे हमारा ऑब्ट्यूज एंगल ट्राइंगल। तो यहाँ पे हमने एक लाइन बनाया कुछ इस तरीके से, उसके बाद हमने यहाँ पे एक लाइन बना दिया कुछ इस तरीके से, और उसके बाद हमने इन सबको ज्वाइन कर देना है कुछ इस तरीके से। हमने ये क्या बना दिया है हमारा ऑब्ट्यूज एंगल ट्राइंगल। समझ गए आप कैसे बनाना था आपको। अभी हमें क्या करना है, इस ट्राइंगल को नाम दे देते हैं। तो चलो हम इनको नाम देते हैं पी क्यू आर, नाम दे दिया हमने। अब हमें क्या करना है, अब हमें हर एक एंगल का, हर एक एंगल का क्या करना है, हमें एंगल बाइसेक्टर बनाना है, जो हमने ऊपर किया था ये सब के साथ, ये सब हमने किया है ना। हमें हर एक एंगल का, इसमें एंगल कितने हैं देखो, एक यहाँ पे एंगल है, ये क्या है एंगल आर पी क्यू, आप बोल सकते हो यहाँ से स्टार्ट करते हैं। देखो एंगल पी क्यू आर एक एंगल, फिर एंगल क्यू आर पी ये दूसरा एंगल, फिर एंगल आर पी क्यू तीसरा एंगल। तो मतलब एक दो तीन, तीन हमारे पास एंगल है। तो तीनों का हमें क्या करना है, एंगल बाइसेक्टर बनाना है। उसके बाद हम देखेंगे कि जो तीनों एंगल बाइसेक्टर हम बनाएंगे, तीनों एंगल बाइसेक्टर एक पॉइंट पे आके मिलेगा, तो वो पॉइंट पे कहाँ पे आके मिलेगा, ये ट्राइंगल के अंदर या ट्राइंगल के बाहर। टेंशन मत लो, धीरे धीरे आपको सब समझेगा। अब क्या करना है आपको, अपना जो ये राउंडर है इसको लेना है, इसके बाद आपको रखना है ये पॉइंट पे जहां पे दोनों लाइन आके मिल रही है। पॉइंट पे रखने के बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे हम हमारा एक आर्क कट करेंगे, ठीक है। उसके बाद हम ये साइड एक आर्क कट करेंगे सेम डिस्टेंस से, ओके।
इस तरीके से करने के बाद आप, आपको क्या करना है, अपना राउंडर उठाना है। ये जो आर्क है जहाँ पे कट हो रही है इस पॉइंट पे रखना है। रखने के बाद आप डिस्टेंस अभी क्या कर सकते हो, चेंज कर सकते हो, तो हम थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। अब आपको यहाँ पे एक आर्क बनाना है, ओके, कुछ इस तरीके से। सेम डिस्टेंस लेके आपको ये पॉइंट पे रखना है, यहाँ पे एक आर्क वापस बना देना है। देखो हमें ये वाली आर्क को थोड़ा बड़ा करना पड़ेगा ताकि वो एक दूसरे से आके कट हो। यहाँ पे कट नहीं हो रही है तो हम इस तरीके से वाली आर्क को बड़ा कर देंगे। अब देखो एक दूसरे को कट हो रही है। अभी हमें क्या करना है, जो दोनों आर्क जो पॉइंट पे एक दूसरे को कट कर रही है, इस पॉइंट को और क्यू को ज्वाइन कर देना है, जैसे हम करते आए हैं। तो हम करते हैं ज्वाइन कुछ इस तरीके से, ओके। हमने एक एंगल का एंगल बाइसेक्टर हमने बना दिया है, एंगल क्यू का, ठीक है। इसी तरीके से हमें एंगल आर और एंगल पी का भी एंगल बाइसेक्टर बनाना है। समझे ना आप कैसे ये करना है? तो चलो करते हैं। अगर आप चाहो तो यहाँ पे बता दो कि हमने ये रे बनाई है, इसकी ये जो एंगल बाइसेक्टर बनाया है इसकी वजह से ये साइड वाला ये साइड वाला एंगल इक्वल है। तो आप यहाँ पे इसे साइन बता सकते हो छोटी सी, दोनों साइड का एंगल इक्वल है, ओके। अभी हम एंगल आर का हम क्या करते हैं, एंगल बाइसेक्टर बनाते हैं। तो वापस वैसे ही आपको ये अपना राउंडर लेना है, ये पॉइंट पे रखना है। रखने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आर्क बनाना है। चलो हम बनाते हैं यहाँ पे आर्क, थोड़ा सा आगे ले लेते हैं ताकि ये आर्क पे हमारी, देखो ये वाले आर्क पे हम ना बना दे। तो यहाँ पे हम एक आर्क कट करते हैं और उसके बाद यहाँ पे एक आर्क कट करते हैं, ठीक है। अब इसके बाद आपको क्या करना है, अपना राउंडर उठाना है, ये वाले पॉइंट पे रखना है या ये वाले पॉइंट पे जिस पे आप पहले रखना चाहो, जो आर्क आपने कट किया है उस पर रखने के बाद आपको एक आर्क बनानी है। तो चलो हम आर्क बनाते हैं, कोई भी डिस्टेंस आप ले लो, यहाँ पे एक आर्क बना दिए हम। उसके बाद वही सेम डिस्टेंस आपको ये वाले आर्क पे रखना है। रखने के बाद आपको, सॉरी, आपको एक आर्क बना देना है, ओके। देखो ये दोनों आर्क जहां पे एक दूसरे को कट कर रही है, यहां से आपको एक रे बना देना है ताकि हमारा एंगल बाइसेक्टर बन जाए। तो हम स्केल की मदद से ज्वाइन करेंगे कुछ इस तरीके से। देखो ओके, यहाँ पे हमारी, हमारा ये एंगल बाइसेक्टर एंगल आर का भी बन गया। अभी हमें क्या करना है, एंगल पी का बनाना है। तो सेम तरीके से बनाएंगे। आप अपना राउंडर लो, ये वाले पॉइंट पे रखो। ये वाले पॉइंट पे रखने के बाद आपको यहाँ पे एक आर्क बनाना है। थोड़ा सा हम बड़ा कर देते हैं इसे। यहाँ पे हमने एक आर्क बनाया, सेम डिस्टेंस से यहाँ पर भी आर्क बना दो। उसके बाद आपको राउंडर उठाना है। अब ये वाले पॉइंट पे रखो, ये वाले या ये वाले जो आपने नई आर्क बनाया है उस पे रखो। यहाँ से आपको एक आर्क बनानी है कुछ इस तरीके से। उसके बाद सेम डिस्टेंस आपको ये वाली आर्क पे रखना है, ये वाली, ये वाली पे जो हमने अभी अभी बनाया है। उसके बाद आपको यहाँ पे भी एक आर्क कट कर देना है। ओके, ये करने के बाद आपको क्या करना है, पॉइंट पी और ये जो आर्क का यहाँ पे कट कर रही है एक दूसरे को, इसको ज्वाइन कर देना है। तो हम किस तरीके से करेंगे, कुछ देखो इस तरीके से हमें करना पड़ेगा। ओके, तो ये हमारी हो गई एंगल बाइसेक्टर, हमारा हो गया एंगल पी का। ठीक है, तो हमने angle P, angle Q, angle R तीनों का एंगल बाइसेक्टर बना दिया है। अब बनाने के बाद आप देख रहे हो तीनों जो एंगल जो हमारे बाइसेक्टर है तीनों एक पॉइंट पे आके मिल रहे हैं यहां पर। ठीक है, तो इसको बोलते हैं पॉइंट ऑफ कॉन्क्रुएंस। ठीक है, इसको हम नाम दे देते हैं, चलो क्या नाम दोगे आप, इसको नाम देते हैं हम आई। ये हमारा पॉइंट ऑफ कॉन्क्रुएंस। ओके, अब देखो हमें एक और चीज क्या पूछा था क्वेश्चन में, हमने पॉइंट ऑफ कॉन्क्रुएंस बना दिया है। पूछे थे where do the points of concurrence lie, मतलब कि पॉइंट ऑफ कॉन्क्रुएंस कहां पर लाई हो रहा है, ट्राइंगल के अंदर या ट्राइंगल के बाहर। तो आप यहां पर बता सकते हो कि हमारा पॉइंट ऑफ कॉन्क्रुएंस ट्राइंगल के अंदर हो रहा है। ठीक है, तो हम फाइनल स्टेटमेंट हमारा लिख देते हैं इसका। क्या आप लिखोगे, आप यहां पर लिख दोगे कि the point of concurrence of angle bisector in obtuse angle triangle lie in the interior of the triangle. मतलब कि जो हमारा पॉइंट ऑफ कॉन्क्रुएंस है, मतलब कि ये जो तीनों एंगल के जो बाइसेक्टर है जो जहां पर आके मिल रहे हैं, वो पॉइंट हमारा ट्राइंगल के इंटीरियर में, ट्राइंगल के अंदर है वो, ना कि ट्राइंगल के बाहर है। ठीक है, अभी हमें देखो क्या बोला था, ऑब्ट्यूज एंगल ट्राइंगल बनाने। एक और चीज हमें करने बोला था क्या, यहाँ पे हमें ऑब्ट्यूज एंगल के बाद राइट एंगल ट्राइंगल बनाने का और उसके बाद उसका भी पॉइंट ऑफ कॉन्क्रुएंस देखना है कहां पर रहेगा। तो चलो हमने एक कर दिया हमारा ऑब्ट्यूज एंगल ट्राइंगल का। यहां पे आप चाहिए तो नाम दे दो, यहां पे लिख देना है आपको ऑब्ट्यूज एंगल ट्राइंगल। ओके, ये हमारा है ऑब्ट्यूज एंगल ट्राइंगल, ये हमने कर दिया। अभी हम चलते हैं सेकंड वाला जो हमें बनाना है राइट एंगल ट्राइंगल। तो ये रहेगा हमारा सेकंड। तो राइट एंगल ट्राइंगल हम बनाते हैं स्केल और पेंसिल की मदद से। आपको मेजरमेंट लेने की जरूरत तो है नहीं, आपको आप सिंपली बना सकते हो। तो यहाँ पे हम एक मेजरमेंट लेते हैं, चलो एक लाइन हम बना देते हैं कुछ इस तरीके से, और हमें 90 डिग्री का एंगल बनाना है, राइट एंगल मतलब 90 डिग्री। तो एकदम स्ट्रेट अपने स्केल को रखो। इस तरीके से रखने के बाद यहाँ पे आप एक लाइन बना दो सीधी, उसके बाद ये दोनों पॉइंट को ज्वाइन कर दो तो हमारा ट्राइंगल पूरा कंप्लीट हो जाएगा कुछ इस तरीके से। ये बन गया हमारा ट्राइंगल, क्या राइट एंगल ट्राइंगल बन गया। अब इस ट्राइंगल को हम चलो नाम दे देते हैं, क्या नाम देंगे, ए बी सी नाम दे दिया हमने। देखो अगर आपको ज़रा भी डाउट है ये 90 डिग्री है या नहीं तो आप चेक कर लो यहाँ पे रख के अपना ये प्रोटेक्टर रख के, दिख रहा है आपको 90 डिग्री, देखो 90 डिग्री है एकदम। ओके, तो 90 डिग्री इस तरीके से आप बिना प्रोटेक्टर के बना सकते हो। अब हमें क्या करना है, हर एक एंगल का, angle A, angle B, angle C, सारे एंगल का हमें बाइसेक्टर बनाना है और देखना है जो बाइसेक्टर आके एक दूसरे को जो पॉइंट पे मिल रहे हैं वो ट्राइंगल के अंदर या ट्राइंगल के बाहर है। ठीक है, तो आप चाहिए तो इसको नाम दे देते हो यहाँ पे कि जो हमारा ट्राइंगल है ये है राइट, राइट एंगल ट्राइंगल। ओके, ये हमारा राइट एंगल ट्राइंगल है जिसका हम एंगल बाइसेक्टर बना के पॉइंट ऑफ कॉन्क्रुएंस देखेंगे कहां पर आता है। सबसे पहले आप किसका बनाओगे, चलो हम पॉइंट बी का पहले बनाते हैं, या तो पॉइंट ए जिसका आपको पहले बनाना है। हम पहले पॉइंट बी का बना लेते हैं। पॉइंट बी पे रखते हैं हमारा ये, ये पॉइंट, उसके बाद हम आर्क बनाते हैं। एक आर्क हमारी यहाँ पे आएगी और एक आर्क हमारे नीचे आएगी ये साइड। ठीक है, आर्क बना दिया हमने दोनों साइड। अभी हमें क्या करना है, इस आर्क से हमें जो आर्क हमने बनाया है, आप पहले इस पे या पहले इस पे, जिस पे चाहो रखो, अपना राउंडर रखो। रखने के बाद आप इस डिस्टेंस को आप चाहो चेंज कर सकते हो। ठीक है, तो हम थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं इसको, या तो इतने पे ही रहने देते हैं, चलो ठीक है। उसके बाद एक और आपको आर्क कट करना है यहाँ पे कुछ इस तरीके से, सेम डिस्टेंस आपको रखना है, चेंज नहीं करना है, ये वाले पॉइंट पे रखना है। रखने के बाद आपको वापस आर्क बनाना है, ऐसे बनाना है कि जो आर्क आप बना रहे हो एक दूसरे को कट करे। हो गया। अभी हमें क्या करना है, एक रे की मदद से जो आर्क कट हो रही है इस पॉइंट को और पॉइंट बी को ज्वाइन कर देना है। तो क्या चलो करते हैं पेंसिल और स्केल की मदद से। तो आप इस तरीके से अपना स्केल रखो, रखने के बाद पॉइंट बी एंड आर्क जहाँ पे कट हो रही है इसको ज्वाइन कर देना है कुछ इस तरीके से। ठीक है, परफेक्टली ज्वाइन नहीं हुआ है, हम इसको वापस करते हैं। तो चलो वापस हम एक बार ट्राई करते हैं ज्वाइन करने का एकदम अच्छे से, कुछ इस तरीके से। इस बार परफेक्टली ज्वाइन हो गया है आके हमारा पॉइंट बी पर। तो ये हमारा ये बन गया angle bisector of angle B, मतलब कि ये साइड और ये साइड इक्वल है। तो आप यहाँ पे 90 डिग्री का साइन दे दो इस तरीके से। आपको चाहिए तो अगर आपको दिखाना है कि दोनों एंगल ये साइड वाला ये साइड वाला इक्वल है तो एक साइन बना दो यहाँ पर। इसका मतलब ये साइड ये साइड इक्वल है। हमने बना दिया अभी एंगल बी का। अब एंगल सी का हमें क्या करना है, बनाना है परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर सॉरी परपेंडिकुलर नहीं, एंगल बाइसेक्टर। तो हम क्या करेंगे, हमारा राउंडर लेंगे, इस पॉइंट पे रखेंगे। रखने के बाद एक आर्क हम यहाँ पे बनाएँगे और एक आर्क हम यहाँ पे बनाएँगे। आर्क बनाने के बाद अपना राउंडर उठाएँगे, ये पॉइंट पे रखेंगे। रखने के बाद आप चाहो तो अपने ये जो इसका जो डिस्टेंस है ज़्यादा कम कर सकते हो। तो चलो हम थोड़ा सा कम कर देते हैं। यहाँ पे हम एक आर्क बना देते हैं कुछ इस तरीके से। उसके बाद सेम डिस्टेंस आपको लेना है, चेंज नहीं करना है, ये पॉइंट पे रखना है। रखने के बाद आपको एक और आर्क बना देना है कुछ इस तरीके से। ओके, अभी क्या करना है, आपको स्केल और पेंसिल की मदद से एक रे बना के पॉइंट सी और जो आर्क जहां पे कट हो रही है दोनों को ज्वाइन कर देना है। तो हम चलो ज्वाइन करते हैं कुछ इस तरीके से। ओके, ये हमने रे बना दिया और दोनों पॉइंट को, ये पॉइंट और ये पॉइंट को ज्वाइन कर दिया। अब हमें क्या करना है, लास्ट वाला जो हमारा एंगल है, एंगल ए, इसका हमें एंगल बाइसेक्टर बनाना है। उसके बाद हमारा कंप्लीट हो जाएगा ये वाला थर्ड क्वेश्चन। तो चलो हम करते हैं, राउंडर लो आप, पॉइंट ए पर रखो, वर्टेक्स ए आप बोल सकते हो, यहाँ पर रखो। उसके बाद आपको एक यहाँ पे आर्क बनानी है ये साइड, और एक ये साइड बनानी है आपको। ओके, तो अभी क्या करना है, आप यहाँ पे एक काम करो, चलो हम थोड़ा नोटबुक को अपने घुमा लेते हैं, इजीली बना पाएंगे। देखो अभी आपको क्या करना है, ये पॉइंट पे रखना है आपको। ये पॉइंट पे रखने के बाद आपको यहाँ पे एक आर्क बनाना है। तो हम बनाते हैं यहाँ पे। बनाने के बाद सेम डिस्टेंस आपको लेके यहाँ पे रखना है और उसके बाद यहाँ पे हम एक आर्क बना देते हैं कुछ इस तरीके से। अभी क्या करना है आपको, आपको पॉइंट ए और इस आर्क का जो जहाँ पे आके कट हो रही है इनको ज्वाइन कर देना है। कैसे करोगे आप, स्केल, स्केल की मदद से हमें करना है। स्केल, ओके, तो देखो कुछ इस तरीके से आपको ज्वाइन कर देना है। ओके, तो देखो हमने तीनों एंगल के बाइसेक्टर बना दिए और जो तीनों एंगल का बाइसेक्टर है जो पॉइंट पे आके मिल रहा है, जो पॉइंट ऑफ कॉन्क्रेंस है वो यहां पर है, तो हम इसको नाम दे देते हैं आई। मतलब कि जो हमारा ये जो ट्राइंगल का जो पॉइंट ऑफ कॉन्क्रेंस है, जो एंगल बाइसेक्टर का पॉइंट ऑफ कॉन्क्रेंस है, वो हमारे ट्राइंगल के अंदर लाई हो रहा है, वो हमारे ट्राइंगल के अंदर है ना कि बाहर। क्लियर हो गया आपको? तो चलो हम स्टेटमेंट हमारा लास्ट लिख देते हैं, जैसे हमने ये वाला लिखा था सेम टू सेम लिखना है कि the point of concurrence of angle bisector in, यहाँ पे ऑब्ट्यूज की जगह आपको क्या लिखना है, राइट एंगल लिखना है, हमने राइट एंगल का, तो of right angle triangle lie in the interior of the triangle. मैं आपको लिख के भी दे देता हूं जैसे आपको लिखना है। तो देखो इस तरीके से आप लिख दोगे, the point of concurrence of the angle bisector in the right angled triangle lie in the interior of the triangle. मतलब कि जो हमारा ये एंगल बाइसेक्टर है, इनका जो पॉइंट ऑफ कॉन्क्रेंस है जहां पे ये आके मिल रहे हैं, वो हमारे ट्राइंगल के इंटीरियर में है, ट्राइंगल के अंदर है ना कि बाहर। क्लियर हो गया, समझ गया आप कैसे करना है। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पर, देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर में हमें क्या दिया गया है। क्या है, draw a right angle triangle. हमें वो क्या बोले, एक राइट एंगल ट्राइंगल बनाओ, जैसे हमने ट्राइंगल अभी बनाया था वैसा ट्राइंगल बनाना है, ये वाला ऐसा ट्राइंगल बनाना है। उसके बाद क्या बोल रहे हैं, draw the perpendicular bisector of its sides, where does the point of concurrence lie. क्या बोल रहे हैं कि वो जो आप ट्राइंगल बनाओगे राइट एंगल ट्राइंगल, उनके हर एक साइड का आपको परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाना है और फिर देखना है कि जो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर आप हर एक साइड का बना रहे हो उनका पॉइंट ऑफ कॉन्क्रेंस कहां पे लाई हो रहा है, ट्राइंगल के अंदर या ट्राइंगल के बाहर। देखो हमने अभी क्या बनाया था, हर एक एंगल का एंगल बाइसेक्टर और उनका जो पॉइंट ऑफ कॉन्क्रेंस है वो ट्राइंगल के अंदर था, हमने ये देखा है। अभी हमें क्या करना है, अभी हमें एक ट्राइंगल बनाना है और ट्राइंगल के हर एक साइड का हमें परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाना है, जैसे हमने यहां पे बनाया था, ये होता है परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बना के देखना है उनका पॉइंट ऑफ कॉन्क्रेंस कहां पे आ रहा है, ट्राइंगल के अंदर या ट्राइंगल के बाहर। एकदम सिंपल है, टेंशन मत लो आप, ऐसा आपको लग रहा है हार्ड है, लेकिन जब मैं आपको बना के दिखाऊंगा आप बोलोगे बहुत सिंपल है। देखते हैं, यहां पर हम देते हैं क्वेश्चन नंबर फोर जो हम अभी सॉल्व करने जा रहे हैं। फोर है। अभी इसमें हमें सबसे पहले क्या करना है बोला गया है, ड्रॉ राइट एंगल ट्राइंगल। तो हम राइट एंगल ट्राइंगल एक बनाते हैं यहां पर कुछ इस तरीके से, ये हमारा बनेगा राइट एंगल ट्राइंगल। आपको मालूम है राइट एंगल ट्राइंगल कैसा रहता है, एकदम स्ट्रेट लाइन रहती है, तो वो बनती है राइट एंगल। ये हमारा बन जाएगा राइट एंगल ट्राइंगल। ओके, ये हमने बना दिया राइट एंगल ट्राइंगल। अभी हमें इसको नाम भी देना है, तो हम नाम दे देते हैं, चलो इसको आप कोई भी नाम दे सकते हो, A B C D, E F G H या पी क्यू आर, जैसे आपको नाम चाहिए। हम यहाँ पे नाम देते हैं एक्स वाई जेड, ठीक है। ये हमारा राइट एंगल ट्राइंगल है, तो हम यहाँ पे साइन बना देते हैं कि हमारा राइट एंगल है 90 डिग्री है, 90 डिग्री की साइन होती है। अब हमें क्या करना है, हर एक साइड का हमें परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाना है। आपको राउंडर लेना है, राउंडर का ये जो टिप है आपको इस पे रखना है, ये वाले पॉइंट पे जहां से हमारी लाइन स्टार्ट हो रही है, और आपको हाफ से ज्यादा डिस्टेंस लेना है। परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बना रहे हो, बना रहे हो ना, तो आपको हाफ से कम नहीं, हाफ से ज्यादा डिस्टेंस लेना है। लेने के बाद आपको ऊपर एक आर्क बनानी है, थोड़ा कम कर देते हैं हम, बहुत ज्यादा ही बड़ा ले लिया हमने, थोड़ा सा कम करते हैं। उसके बाद यहाँ पे एक आर्क बनाओ कुछ इस तरीके से, और उसके बाद नीचे एक आर्क बनाओ कुछ इस तरीके से, ओके। अब सेम डिस्टेंस आपको लेना है, चेंज नहीं करना है। ये वाले पॉइंट पे रखो, ये वाले पॉइंट पे रखने के बाद आपको यहाँ पे एक आर्क बनानी है, ऐसे बनाना है आपको आर्क की दोनों एक दूसरे को कट करे। फिर इसके बाद सेम डिस्टेंस से नीचे आपको एक बना देनी है, ओके, बना दिया। अब देखो ये जो दोनों पॉइंट है जहां पे दोनों आर्क एक दूसरे को कट कर रही है, आपको एक लाइन की मदद से इनको ज्वाइन कर देना है। तो चलो हम करते हैं, स्केल लो, पेंसिल लो, ज्वाइन कर दो। एकदम देखो आपको अच्छे से ज्वाइन करना है, ठीक है, जरा भी मिस्टेक नहीं करना, परफेक्टली एकदम ज्वाइन करो। तो हमने देखो कुछ इस तरीके से इनको ज्वाइन कर दिया, ठीक है। अभी हम ये साइड वाई जेड या जेड वाई का हमने क्या करिए करा है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बना दिया है। हम यहाँ पे साइन दे देते हैं कि हमारा ये 90 डिग्री की लाइन है हमारी, ठीक है। मतलब कि ये जो लाइन है ये वाई जेड को 90 डिग्री पे आके कट कर रही है। हो गया। अभी हम चलते हैं हमारे X Y, side X Y का हम परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाते हैं। तो कैसे बनाएंगे, वही तरीका है जो हमने किया था। अभी आपको ये पॉइंट पे रखना है या तो ये पॉइंट पे रखो, हाफ से ज़्यादा डिस्टेंस लो, ठीक है, हमने हाफ से ज़्यादा लेके रखा है। यहाँ पे एक आर्क बनाओ और यहाँ पे एक आर्क बनाओ इस तरीके से। सेम डिस्टेंस आपको लेना है, ये पॉइंट पे रखना है। रखने के बाद आपको यहाँ पे एक आर्क बनाना है ऐसे कि एक दूसरे को कट करे। उसके बाद ये साइड आपको बना देना है इस तरीके से कि एक दूसरे को कट करे, ठीक है। दोनों साइड हमने बना दिया। अभी क्या करना है, एक लाइन की मदद से दोनों पॉइंट को आपको ज्वाइन कर देना है। तो देखो हम कैसे करेंगे, कुछ इस तरीके से देखो, परफेक्टली एकदम करना आप अच्छे से, ओके। तो यहां से हम स्टार्ट करेंगे, इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ भी हमने हमारे साइड एक्स वाई का हमने परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बना दिया। तो हम यहाँ पे साइन दे दो कि जो लाइन है ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है 90 डिग्री पे। ओके, अब बचता हमारा साइड एक्स जेड, इसका हमें लास्ट परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाना है। तो चलो सेम तरीके से बनाते हैं। आपको ये पॉइंट पे रखना है, हाफ से ज़्यादा आपको डिस्टेंस लेना है। ओके, देखो हाफ से ज़्यादा है ये आर्क आप यहाँ पे बनाओ और एक आर्क आप यहाँ पे बना दो। ओके, सेम डिस्टेंस लेना है आपको, ये पॉइंट पे रखना है, एक आप यहाँ पे बनाओ और एक यहाँ पर। देखो अभी तो जो आर्क है ये वाली कट नहीं हो रही है, तो हम क्या करेंगे, वापस राउंडर को यहाँ पे रखेंगे और इस आर्क को थोड़ा सा बड़ा कर देंगे ताकि ये कट करे एक दूसरे को। अभी आपको क्या करना है, इन दोनों पॉइंट को ज्वाइन कर देना है स्केल की मदद से। तो चलो हम करते हैं कुछ, देखो इस तरीके से। ओके, ये हमने बना दिया परपेंडिकुलर बाइसेक्टर हमारे साइड एक्स वाई का। तो आप यहाँ पे भी एक साइन दे दो कि हमारा जो साइड एक्स वाई है 90 डिग्री है। ओके, तो यहाँ पर हमें जो पॉइंट ऑफ कॉन्क्रुएंस मिला है, आप पॉइंट सी इसको नाम दे दो, ये हमारा पॉइंट सी रहेगा। तो देखो यहाँ पर हमने तीनों साइड का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ कर दिया है और तीनों साइड के जो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है वो कहाँ पे आके मिल रहे हैं, ये वाला जो साइड है इसके मिड पॉइंट पे। तो ये वाला जो साइड है इसको हम बोलते हैं हाइपोटेन्यूज। ओके, तो मतलब कि हमारा जो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है तीनों साइड का वो हाइपोटेन्यूज के मिड पॉइंट पे आके मिल रहा है। ठीक है, देख सकते हो आप पॉइंट सी पे। तो हमें अब फाइनल आंसर हमारा लिख देना, जो जरूरी है लिखना, उस पर आपका हाफ या तो एक मार्क्स मिलता है। तो हम यहां पर लिखेंगे, तो आप लिखोगे the point of concurrence C lies at the mid point of the hypotenuse. मतलब कि जो हमारा पॉइंट ऑफ कॉन्करेंस है परपेंडिकुलर बाइसेक्टर का, वो हमारा हाइपोटेन्यूज के मिड पॉइंट पे आके मिल रहा है। ठीक है, इस तरीके से आपको करना था। क्लियर। अब चलते हैं हमारे PracticeSet1 के लास्ट क्वेश्चन पर। क्या है देखो, यहाँ पे है Maithili, Shaila and Ajay live in three different places in the city. बोल रहे हैं कि मैथिली, शाइला और अजय अलग-अलग जगह, जगहों पर सिटी में रहते हैं, शहर में रहते हैं। A toy shop is equidistant from their houses. क्या बोल रहे हैं, एक खिलौने की दुकान है जो तीनों के घर से सेम डिस्टेंस पर है। भले से वो तीनों शहर में तीनों अलग-अलग जगह पर रहते हैं, लेकिन एक टॉय की दुकान है, एक खिलौने की दुकान है जो इनके घर से सेम डिस्टेंस पे आती है। Okay, which which geometrical construction should be used to represent this, explain your answer. क्या बोल रहे हैं, आप कौन सा Geometrical construction use करके ये बताओगे कि मैथिली, शाइला, अजय अलग-अलग जगह पे रहते हैं, लेकिन इनके घर से जो खिलौने की दुकान है वो सेम डिस्टेंस पर पड़ती है, सेम दूरी पर पड़ती है। तो आप कैसे बताओगे? एकदम सिंपल है, मैं आपको बताता हूँ। देखो कैसे करना है आपको।
चलते हैं हम अगले पेज पर। तो हम यहाँ पर करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर फाइव हमारा। तो यहाँ पे हम डाल देते हैं, ये है हमारा क्वेश्चन फाइव। ओके, तो देखो सबसे पहले हमें बोला है कि मैथिली, शायला और अजय शहर के अलग-अलग तीन जगहों पर रहते हैं। तो चलो हम मान लेते हैं कि वो एक लाइन में नहीं रहते हैं, अलग-अलग मतलब कि तीन रैंडम जगह पे रहते हैं, ठीक है। तो समझ लो अभी ये है यहाँ पर किसका घर, ये यहाँ पर है मैथिली का घर हम मान लेते हैं, ठीक है, यहाँ पे मैथिली का घर है, ओके। और यहाँ पर हम मान लेते हैं, चलो यहाँ पर घर है, सॉरी मेरी ड्राइंग थोड़ा यहाँ पे अच्छे से नहीं हो रही है, यहाँ पे समझ लो शायला, ओके, शायला का घर है। उसके बाद हम मान लेते हैं यहाँ पर एक और घर बना देते हैं, यहाँ, यहाँ पर समझ लो है अजय का घर, ओके। तो ये शहर के तीन अलग-अलग जगहों पर रहते हैं। अब क्या बोल रहे हैं, एक टॉय शॉप है, एक खिलौने की दुकान है जो इनके घर से इक्वी डिस्टेंट पर है, मतलब सेम दूरी पर है। तो आप कौन सा Geometrical construction यूज करके बताओगे, ये इसका आंसर कैसे आप बताओगे। तो अगर आप देखोगे यहाँ पर तीनों के अगर हम घर को एक लाइन बना के ज्वाइन करेंगे तो एक ट्राइंगल बनेगा। देखो ट्राइंगल बन रहा है, देखो मैं हल्का सी लाइन बनाता हूँ, देखो यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे ट्राइंगल बन रहा है ना, देखो इस तरीके से। तो हम क्या करेंगे, परपेंडिकुलर, ये ट्राइंगल का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाएँगे ना, तो एक यहाँ पे पॉइंट पर आके मिलेगा, ठीक है, यहाँ पर वो एक पॉइंट पर आके मिलेगा। तो हम जब तीनों साइड का, ये साइड, ये साइड और ये साइड, तीनों साइड का जब हम परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाएँगे तो वो तीनों आके यहाँ पर मिलेंगे, ये इनका पॉइंट ऑफ कॉन्क्रुएंस रहेगा। तो यही दूरी रहेगी मैथिली, शायला और अजय के घर से खिलौने की दुकान की, ठीक है। तो ये सेम दूरी होगी। तो ये Geometrical construction से आप बताओगे कि मैथिली, अजय और शायला के घर से वो टॉय शॉप कितनी दूर है। ओके, मैं आपको अच्छे से समझाता हूं, अब बस दो मिनट रुक जाओ। देखो पहले हम थोड़ा इंफॉर्मेशन लिख देते हैं नीचे, कैसे ये हमें मिला है। ये देखो ये टॉय शॉप लिख देते हैं, ये हमारा टॉय शॉप है, टॉय शॉप, यही है इनके घर से डिस्टेंस, ये मैथिली के घर से, ये शायला के घर से, ये अजय के घर से। क्लियर हो गया। अब देखो यहाँ पे हम कुछ इंफॉर्मेशन लिख देते हैं।
तो देखो ये इंफॉर्मेशन आपको लिखनी थी। क्या है? Assume that houses are not in the same line, मतलब कि हम अज्यूम करने कर रहे हैं कि घर जो है वो एक ही लाइन में नहीं है। तो हमने देखो तीन रैंडम जगह पे घर बनाया, मैथिली, शाइला, अजय, ये तीनों के घर है। ओके, अब क्या है? A triangle is formed by joining three points denoting the house. जब हम तीनों पॉइंट को ज्वाइन करेंगे जो इनका घर है तो एक ट्राइंगल बन रहा है, वो यहाँ पे हमने लिखा। ठीक है, आगे क्या है? To find location of the toy shop draw the perpendicular bisector of the sides of the triangle. क्या बोल रहे हैं? अगर आपको लोकेशन जाननी है शॉप की कहां पर है, तो तीनों साइड जो ट्राइंगल बन रहा है ना, उसके तीनों साइड का आपको परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाना पड़ेगा। फिर the point of concurrence of the perpendicular bisector is the location of the toy shop. क्या बोल रहे हैं? जो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर आप बनाओगे उनका जो पॉइंट ऑफ कॉन्क्यूरेंस रहेगा वही रहेगा लोकेशन ऑफ टॉय शॉप, वो टॉय शॉप की लोकेशन रहेगी। देखो मैं आपको नीचे करके भी दिखा देता हूं, आपको अच्छे से समझेगा, ये आपको लिखना रहेगा। ओके, देखो जो ट्राइंगल बन रहा है सेम तरीके का ट्राइंगल हम चलो बना लेते हैं। तो यहां पर हम ट्राइंगल बनाते हैं कुछ इस तरीके से। ओके, ये हमारा बन गया ट्राइंगल। अब ट्राइंगल बनाने के बाद हम क्या करेंगे, चलो यहाँ पे हम दे देते हैं, बता देते हैं मैथिली का घर यहाँ पर है पॉइंट ए पर, पॉइंट बी पर है शाइला का घर, पॉइंट सी पर है अजय का घर। ठीक है, अभी हमें जानना है लोकेशन ऑफ टॉय शॉप। तो हम क्या करेंगे, अपना राउंडर लेंगे, हर एक साइड का, side A B, B C, A C, तीनों साइड का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाते हैं। तो क्या हमें ये जानना है, देखो जो टॉय शॉप है वो इनके घर से इक्वी डिस्टेंट पर है, तो ये अगर हमें जानना है इक्वी डिस्टेंट पर है तो कहाँ पर आएगी, तो उसके लिए हमें परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाना है और उनका जो पॉइंट ऑफ कॉन्करेंस रहेगा वही रहेगी लोकेशन ऑफ टॉय शॉप। तो हम चलो ए बी का बनाते हैं सबसे पहले। तो ये पॉइंट पे रखना है आपको पॉइंट बी पर। पॉइंट बी पर रखने के बाद आपको हाफ से ज़्यादा डिस्टेंस लेना है। उसके बाद आपको एक आर्क यहाँ पे बना देनी है नीचे, और एक आर्क आपको बना देनी है ऊपर। अब सेम डिस्टेंस लेके आपको ए पर रखना है। उसके बाद आपको एक आर्क यहाँ पे बनानी है, एक आर्क आपको यहाँ पे बनानी है। देखो आर्क हमारी छोटी हो गई है, हम वापस इसको बड़ी कर देते हैं ताकि एक दूसरे को ये कट करे। ये वाली आर्क हम रफ कर देंगे, देखो यहाँ पे और यहाँ पे, ठीक है। जो हमारी एक्स्ट्रा आर्क आ गई है इसको हम रफ कर देते हैं, ठीक है। तो अभी हमने बना दिया perpendicular bisector of side A B. तो ये दोनों को हम ज्वाइन कर देते हैं पेंसिल की मदद से।
तो देखो कुछ इस तरीके से ये साइड और ये साइड को हमें ज्वाइन कर देना है। ओके, ज्वाइन कर दिया हमने। अभी हमें क्या करना है, यहाँ पे हम 90 डिग्री का साइन दे देते हैं। अब हम बनाते हैं साइड बीसी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। तो आपको राउंडर लेना है सेम तरीके से, ये पॉइंट सी पर रखना है, हाफ से ज़्यादा डिस्टेंस लेना है आपको। एक आर्क यहाँ पे आप बनाओ और एक आर्क नीचे बनाओ, पॉइंट बी पर रखो, एक आर्क आप यहाँ पे बनाओ और एक आर्क नीचे बनाओ। ओके, अभी हमें क्या करना है, दोनों पॉइंट को ज्वाइन कर देना है। जो आर्क एक दूसरे को जो कट कर रही है उस पॉइंट से हमें ज्वाइन कर देना है। तो हम कुछ इस तरीके से करेंगे। ओके, यहाँ पे हमने परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बना दिया साइड बी सी का। तो यहाँ पे हम 90 डिग्री का साइन दे देते हैं। अभी हमें क्या करना है, एक बचा हमारा साइड ए सी, इसका बनाना है। तो चलो हम साइड ए सी का भी बना देते हैं। साइड ए सी के लिए हम यहाँ पे एक आर्क बनाते हैं, हाफ से ज़्यादा ही हमने रखा है, और एक हम यहाँ पे बनाते हैं। ये पॉइंट पे रख के हम एक आर्क यहाँ पे कट करते हैं और एक आर्क यहाँ पे। ये वाले आर्क को हमें थोड़ा बढ़ाना पड़ेगा ताकि एक दूसरे को कट करे। ओके, हो गया यहाँ पर। अभी हमें स्केल की मदद से ये दोनों पॉइंट को ज्वाइन कर देना है कुछ इस तरीके से इनको हम ज्वाइन कर देंगे। ओके, ये है 90 डिग्री पे इस लाइन को कट कर रहा है ये। हो गया। तो देखो ये जो पॉइंट ऑफ कॉन्करेंस इनका है, हम इनको नाम दे देते हैं पॉइंट ऑफ कॉन्करेंस को, चलो आई नाम दे देते हैं। तो ये क्या है यहाँ पर, ये अजय, मैथिली और शाइला के घर से जो टॉय शॉप की दूरी है वो है। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं टॉय शॉप। जगह बहुत कम बची है, हम यहाँ पे लिख देते हैं ब्रैकेट में टॉय शॉप। ठीक है, अगर आप देखोगे स्केल की मदद से तो देखो ये मैथिली के घर से कितने सेंटीमीटर पे है, देखो लगभग 3 सेंटीमीटर, 3.5 सेंटीमीटर। अजय के घर से कितने पे है, देखो सेम लगभग 3.5। और देखो शाइला के घर से कितने डिस्टेंस पे है, ये आपको पॉइंट ऑफ कॉन्करेंस चेक करना है। ये देखो यहाँ से भी लगभग 3.5 सेंटीमीटर है। ओके, तो मतलब कि हमने यहाँ पर पता कर लिया कि टॉय शॉप यहाँ पर रहेगा। अगर मैथिली, अजय और शाइला का घर ये तीन पॉइंट पे रहा तो, तो हमने रफली देखो यहाँ पे बोला था कि यहाँ पे उनका घर रहेगा, तो हमने जब एग्जैक्ट एकदम मालूम किया तो उनका घर यहाँ पे आ रहा है। क्लियर हो गया, समझ गया आप किस तरीके से ये आपको करना था। तो यहाँ पर हमारा PracticeSet1 कंप्लीट हो गया है। आई होप आपको अच्छे से समझा होगा, आप इसको अच्छे, इसके अच्छे से प्रैक्टिस कर लो और ताकि अगर आपका टेस्ट हो तो आपके फुल मार्क्स आए। मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक करो, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.